सर्दी का मौसम है और ऐसे टाइम में मिल जाए चाय के साथ कुछ गर्मा गर्म कुरकुरा चटपटा सा नाश्ता हेल्दी भी हो और टेस्टी भी।
जो।
तो चलिए बनाना शुरू करते हैं पालक की ये नई recipe. इस recipe के लिए पालक के पत्ते लिए हैं मैंने 200 ग्राम। इनको अच्छे से धुलने के बाद बारीक बारीक काट लिया है और इसके साथ हम कुछ और सब्जियां ले रहे हैं। तो एक कप गाजर लिया है घिसकर और बारीक कटे हुए थोड़े से हरा धनिया और दो कप के करीब ये पत्ता गोभी है। अब हम इन सारी सब्जियों को पालक वाले बाउल में डाल लेंगे। इनको मिक्स करने के लिए एक बड़ा बर्तन लीजिएगा। मैंने थोड़ा सा छोटा बर्तन लिया है तो सब्जियां ऊपर तक भर गई हैं। अब हम इसके अंदर एक चम्मच नमक डाल देंगे और इनको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो अभी सब्जियां बहुत सारी दिख रही हैं, जब ये सॉफ्ट होंगी तो बहुत कम हो जाती हैं। सारी सब्जियां अच्छे से मिक्स हो गई हैं तो हम इन्हें 10 मिनट के लिए रख देंगे जिससे ये थोड़ी नरम हो जाए। अब हम एक जार लेंगे और इसके अंदर डालेंगे एक चम्मच साबुत धनिया, आधा चम्मच जीरा, चार से पाँच हरी मिर्च, सात से आठ लहसुन की कलियां और एक इंच अदरक के टुकड़े। इन्हें हम बिना पानी डाले पीस लेंगे, दरदरा पीसेंगे इस तरह से। इधर देखिए सब्जियां सॉफ्ट हो गई हैं और काफ़ी सारा इसमें से पानी रिलीज़ हो गया है। तो इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं, इनको हम छान लेंगे। सब्जियां काफ़ी नरम पड़ गई हैं। अब हम इसके अंदर ये पीसे हुए मसाले डाल देंगे। इसके साथ हम डालेंगे आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच अजवाइन और आधा चम्मच नमक। नमक हमने सब्जियों में डाला था लेकिन पानी के साथ निकल गया है, तो थोड़ा नमक ज़रूर डालिएगा। दो चम्मच तिल बॉडी को गर्म रखेगा ठंड के मौसम में, और आधा चम्मच आमचूर पाउडर। अब हम डालेंगे आधा कप बेसन और एक चौथाई चम्मच चावल का आटा। इससे नाश्ता बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेगा। अब हम इनको करेंगे अच्छे से मिक्स। तो हाथ से इन्हें अच्छे से मिला लेते हैं हम। पानी बिल्कुल भी मत डालिएगा, सब्जियों में इतना सारा पानी होता है कि ये चिपचिपे भी हो सकते हैं। अगर गीला हो जाए डो तो इसमें थोड़ा सा चावल का आटा और मिक्स कर लीजिए। देखिए अभी ये मिश्रण एकदम परफेक्ट है। इस तरह से लड्डू बन रहा है। आप चाहें तो इस तरह से बॉल्स बनाकर इन्हें फ्राई करके भी खा सकते हैं, पर आज हम बना रहे हैं इस नाश्ते को स्टीम करके। तो एक जाली वाला बर्तन लेंगे या स्टीमर की छन्नी ले लीजिए, उसके ऊपर ऑयल लगा लीजिए। अब इस मिश्रण से थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लेकर इसे रोल कर लीजिए। तो देखिए मैंने इसे इस तरह से लंबाई में रोल किया है।
इसे हम छन्नी के ऊपर रखेंगे। दो रोल तैयार हुए हैं और थोड़ा सा ये मिश्रण बच गया है, इसका इस्तेमाल हम बाद में करेंगे। अभी हम इन्हें स्टीम कर लेते हैं। तो स्टीम करने के लिए एक बड़े बर्तन में मैंने पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। इसके ऊपर ये छन्नी रखेंगे और इसे ढककर 10 मिनट तक पकाएँगे। जब तक ये स्टीम हो रहे हैं तब तक हम इस मिश्रण से बनाते हैं गर्मा गर्म पकौड़े। तो ये जो पानी बचा है इसके अंदर थोड़ा सा डालेंगे और इसे मिक्स कर लेंगे, क्योंकि ये मिश्रण बहुत हार्ड है और जब हम पकौड़े बनाएंगे तो वो हार्ड बनेंगे, सॉफ्ट नहीं होंगे। तो इसे पानी से हम थोड़ा सा इसे गीला कर लेंगे। अब हम इसकी गोल गोल बड़ियाँ बना लेंगे, चाहे तो छोटी छोटी भजियाँ भी तल सकते हैं। तो इस तरह से हम ऑयल में इन्हें फ्राई करके भी बना सकते हैं। बहुत ही क्रिस्पी पकौड़े बनते हैं। तो देखिए इस तरह से क्रिस्पी गोल गोल पकौड़े बनाकर भी तैयार कर सकते हैं। 10 मिनट हो गए हैं, इधर ये बड़ियाँ भी स्टीम हो गई हैं। तो अब हम इन्हें निकाल कर थोड़ा ठंडा होने के लिए रख देंगे, उसके बाद हम इन्हें काटेंगे। बिना मीठा सोडा के भी ये बड़ियाँ एकदम सॉफ्ट बनती हैं। तो चलिए अब हम इन्हें काट लेते हैं। तो आधी इंच की मोटाई पर मैं इन्हें काट रही हूँ और ये देखिए सब्जियों से बने हुई ये बड़ियाँ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और चटपटी लगती हैं। बिना फ्राई किए हुए भी इन्हें आप खा सकते हैं और अगर आप इन्हें तल कर खाएंगे ना तो ये और भी ज़्यादा क्रिस्पी करारी बनेंगी। इन्हें आप स्टोर करके तीन से चार दिन तक रख सकते हैं और जब मन करे इन्हें फ्राई करके खा सकते हैं। तो चलिए हम इन्हें फ्राई कर लेते हैं। फ्राई करने के लिए मैंने पैन में दो बड़े चम्मच ऑयल को गरम कर लिया है। मैं सैलो फ्राई कर रही हूँ, आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई कर सकते हैं। एक एक करके इसके अंदर डाल देंगे जितनी पैन में आ जाए। एक तरफ से गोल्डन होने के बाद हम इन्हें दूसरी तरफ पलट लेंगे। बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी नाश्ता बनता है ये। बढ़िया अच्छे से कुक हैं तो इन्हें हाई फ्लेम पर ही फ्राई कीजिएगा तो ये बढ़िया ऑयली नहीं बनेंगी। दोनों तरफ से अच्छे से फ्राई हो गई हैं तो हम इन्हें निकाल लेंगे। ये देखिए बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी कुरकुरा नाश्ता बनता है। इन्हें आप चाय के साथ इंजॉय कर सकते हैं। तो आज की ये सब्जियों से बने हुई recipe आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। साथ में एक छोटी सी घंटी की बटन आएगी, उसे भी प्रेस कर लीजिएगा, जिससे नई नई recipe की वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो फिर मिलते हैं एक नई recipe के साथ। धन्यवाद।